राजनीतिक सरगर्मी के बीच बिदेस दोरे से बिहार पहुचते ही जमुई सांसद चीराग पाश्वान मुखमंत्री नितिस कुमार पर जमकर बरसे और मुखमंत्री पर कई आरोप भी लगाया है चीराग पाश्वान ने कहा कि मुखमंत्री के खेल खेलने के सौक ने बिहार को बरबाद किया है जब से उन्हें सौक चढ़ा है बिपक्ष को एक करने का तब से बस यही चर्चा हो रही है कि यह मीटिंग में जाएंगे या नहीं जाएंगे संयोजक बनेंगे या नहीं बनें बिहार में बढ़ते अपराध एवं बिहार में सराब बंदी की सफलता पर चर्चा हुई है क्या चिराग पाश्वान ने कहा कि परदेश के गिरी मंतरी है यह कितनी बैठक की है अपने अधिकारियों के साथ ताकि बिहार में अपराध पर नियंतरन किया जा सके इन तमाम बात पर मुख मंतरी के आखे बंद रहती है उनके कान में जूह तक नहीं रेंगती लेकिन जब बात संयोजक बनने की आए तो दिल्ली से बेंगलोरू तक जाएंगे सब जगह से बेज़त होकर आएंगे लेकिन फिर अगली बार जाएंगे बात किया है पिछले साल भर से मुझे बताईए जब से इनको शौक चड़ा है विपक्ष को एक करने का पिछले एक साल से ये सयोजक बनेंगे नहीं बनेंगे मिटिंग में जाएंगे नहीं जाएंगे सिर्फ इसी बात की चर्चा हो रही है पिछले एक साल में बिहार में जानून की विफलता को लेकर कोई समिक्षा बैठा कोई मेरे प्रदेश के ग्रह मंतरी भी है ये कितनी बैठे के की इनोंने अपने विभाग की अधिकारियों के साथ ताकि विभाग में ताकि बिहार में अब रात को नियंतरत किया जा सके कितनी बैठे के की इनोंने मुख्य मंत्री की आखे बंद रहती हैं उनके कान में जूं तक नहीं रेंगती पर जब बात सयोजग बनने की आती है तो दोड़े दोड़े दिल्ली जाएंगे बैंगलूरू जाएंगे मुंबई जाएंगे हर जगा से बेजजद होके जाएंगे पर फिर अगली बार उमीद लगा कर जाएंगे अकेले बैठेंगे तो अधिकारियों से बात करकर बिहार की समिक्षा नहीं करेंगे फोन करेंगे नेताओं को कि हमको सयोजग बनाने का प्रस्ताव रखिए हमको सयोजग बनाने की आप लोग बात कीजे मुख्य मंत्री का काम एक मुख्य मंत्री की जिम अब बस इनको जिम्मेदारी चाहिए तो सहजग बनने की क्योंकि वही रास्ता है प्रधान मंत्री पद्री की दावधारी का इनको आने वाले चुनाव में मौझूदा प्रधान मंतरी आदनीय नरेंद्र मोधी जी के सामने प्रधान मंतरी पत का दावेदार बन कर इनकी जो टीस है इनके अंदर की जो एक कसक है कि भाईया वो तीन बार के मुक्य मंतरी प्रधान मंतरी बन गए तो हम तीन बार के मुख्य मंत्री प्रदान मंत्री की रेस में क्यों पिछड़ गए इस बारत की जो कसक है उनके बन में उनको वो चुबती है उनको फरक नहीं पड़ता बिहार और बिहारियों से बारत को आगे बढ़ाने के लिए नहीं वो कर रहे हैं इंडी अलाइंस को वो सिर्फ और सिर्फ अपनी महत्वकांचा पूरा करने का एक रास्ता वो बनाये हुए और अपने रास्ते कैसे बनाना है मेरे मुक्य मंतरी को बखूबी आता है कैसे जोड साब को रास्ते से हटा कर खुद अद्यक्ष बन जाना कैसे शरद यादव जी को रास्ते से हटा कर खुद अद्यक्ष बन जाना ये उनको खूब आता है RCPG को कैसे करीबी होने के बावजूद साइड लाइन कर देना ललन बाव जो उनके इतने करीबी उनको कैसे साइड लाइन करके खुद अद्धिश बन जाना ये तमाम रास्ते बनाना मेरे मुक्यमंतरी को आता है और वो सारे रास्ते खुले रखते हैं तो आने वाले दिनों में इसलिए तो इंडिया लाइंस के नेता घटक दल उन पर विश्वास नहीं करते ना कैसे विश्वास करेंगे जिन पर बिहार की जनता विश्वास नहीं करती जो दो दो बार जनादेश का अपमान कर चुके हो पंद्रा का जनादेश महागडबंदन के लिए सरकार चला ये एंडिया के साथ बीश का जनादेश एंडिया के लिए सरकार चला रहे महागडबंदन के साथ तो जब ये अपनी जनता के नहीं हुए तो ये किसी गडबंदन के सगे क्या होंगे